नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP Anm 9212 latest update में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज हम upanm 9212 भर्ती से संबंधित बहुत बड़ी अपडेट आपके लिए लेकर आए हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको upanm 9212 भर्ती की joining लेटर से संबंधित बहुत बड़ी अपडेट देने वाले हैं। आज upanm 9212 भर्ती की joining लेटर कब तक जारी किया जाएगा, इसके विषय में बहुत बड़ी अपडेट आज जारी की गई है। तो दोस्तों उससे पहले एक रिक्वेस्ट आपसे है, आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे तो हम इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आते रहेंगे। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि upanm 9212 भर्ती का joining लेटर कब तक जारी कर दिया जाएगा और आयोग सभी अभ्यर्थियों की joining प्रक्रिया कब तक पूरी कर दी जाएगी। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को बड़ी राहत देते हुए 7000 महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता anm की नियुक्ति का रास्ता एकदम साफ कर दिया गया है। मतलब दोस्तों अब upanm 9212 भर्ती की नियुक्ति प्रक्रिया पर जो रोक लगाई गई थी, अब उस रोक को आ, जो रास्ता है वो साफ हो चुका है। अब जल्द ही upanm 9212 भर्ती की joining प्रक्रिया के लिए नियुक्ति पत्र जारी कर दिया जाएगा। लेकिन नियुक्ति पत्र कब तक जारी किया जाएगा, परिवार कल्याण विभाग और कब तक upanm 9212 भर्ती की joining लेटर जारी कर दिया जाएगा, तो इस वीडियो में आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों सबसे पहले बात करें upanm 9212 भर्ती में 7000 महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता anm की नियुक्ति पर एकल पीठ द्वारा लगाई गई रोक को पहले ही हटा दिया गया था। इन पदों पर चयन प्रक्रिया पूरी कर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने महानिदेशक परिवार कल्याण को अपनी संस्तुति भेज दी थी, लेकिन हाईकोर्ट की एकल पीठ द्वारा नियुक्ति पत्र जारी करने पर रोक लगा देने से सफल अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र नहीं दिया जा रहा था। लेकिन आज बहुत बड़ी अपडेट upanm 9212 भर्ती संबंधित जारी की गई है। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए। सोमवार को न्यायमूर्ति रमेश सिन्हा और न्यायमूर्ति जसप्रीत सिंह की खंडपीठ ने एकल पीठ को upanm 9212 मतलब 19 अक्टूबर 2022 के आदेश के खिलाफ चयन आयोग की ओर से दाखिल विशेष अपील मंजूर कर ली थी। लेकिन राज्य सरकार ने वर्ष 2019 में प्रदेश में 9212 पदों पर महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की नियुक्ति के लिए चयन आयोग की अधियाचना भी भेजा था। आयोग ने विज्ञापन निकालने और प्री और लिखित परीक्षा के बाद 6 अगस्त 2022 को अंतिम चयन परिणाम घोषित कर दिया था। लेकिन इसके पश्चात भी आयोग ने 22 अक्टूबर 2022 को महानिदेशक परिवार कल्याण को उक्त रिक्त पदों के सापेक्ष 7189 अभ्यर्थियों की नियुक्ति को संतुति भेज दी थी। हालांकि एकल पीठ ने आर्थिक रूप से कमजोर upanm 9212 अभ्यर्थी की ओर से दाखिल अलग-अलग याचिकाओं पर 19 अक्टूबर 2022 को ही आदेश दिया था, दे दिया था। लेकिन इन याचिकाओं को पूर्व में जारी आय प्रमाण पत्र की जगह नए आय प्रमाण पत्र जारी किए जाएं, जिस पर आयोग विचार कर निर्णय लेगा। मतलब दोस्तों upanm 9212 भर्ती का जो joining लेटर जारी किया जाएगा वो लगभग आ, आपको 10 से 12 दिन का और इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि आयोग joining और नियुक्ति पत्र वितरण के संबंध में एक समारोह का आयोजन करेगा। उसी समारोह के माध्यम से upanm 9212 चयनित अभ्यर्थियों को joining लेटर और दिया जाएगा। मतलब दोस्तों upanm 9212 भर्ती में जितने भी सफल अभ्यर्थी हैं वो केवल 10 से 15 दिन का और इंतजार करें, क्योंकि upanm 9212 भर्ती में नियुक्ति पत्र लगभग 10 से 15 दिन बाद आयोग की वेबसाइट से जारी कर दिया जाएगा। मतलब दोस्तों upanm 9212 भर्ती में जितने अभ्यर्थी बार-बार ये सवाल कर रहे थे कि upanm 9212 भर्ती का नियुक्ति पत्र कब तक जारी किया जाएगा और सभी अभ्यर्थियों की joining प्रक्रिया कब तक दे दी जाएगी, तो आज upanm 9212 भर्ती की joining प्रक्रिया का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आज निकल कर आई है। आज upanm 9212 भर्ती की नियुक्ति पत्र के विषय में आज आयोग के द्वारा बहुत बड़ी अपडेट जारी की गई है। मतलब दोस्तों upanm 9212 भर्ती की जो joining प्रक्रिया और नियुक्ति पत्र का वितरण जो किया जाएगा वो लगभग 10 से 15 दिन के भीतर सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। मतलब दोस्तों आपको तो मालूम होगा कि upanm 9212 भर्ती प्रक्रिया को हाई कोर्ट की ओर से रोक लगा दिया गया था, लेकिन अब सभी जितने भी कोर्ट केस थे वो सभी खत्म हो चुके हैं। ऐसे में अब उम्मीद की जा रही है कि upanm 9212 भर्ती की नियुक्ति पत्र सभी अभ्यर्थियों को जल्द से जल्द दे दिया जा सकता है। तो दोस्तों अगर आपने भी upanm 9212 भर्ती में सफल हुए हैं तो आपको केवल 10 से 12 दिन का और इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि आयोग अब जल्द ही upanm 9212 भर्ती में जितने भी सिलेक्टेड अभ्यर्थी हैं उनका नियुक्ति पत्र वितरण के लिए कार्यक्रम घोषित करेगा। मतलब दोस्तों upanm 9212 भर्ती की नियुक्ति पत्र जो जारी किया जाएगा तो सबसे पहले उसकी सूचना अभ्यर्थी को आयोग के वेबसाइट के माध्यम से मिल जाएगी। मतलब दोस्तों upanm 9212 भर्ती की नियुक्ति पत्र जब आयोग जारी करेगा तो उससे पहले अपने वेबसाइट के माध्यम से एक विज्ञापन निकालेगा। उसी विज्ञापन के आधार पर सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र के वितरण के संबंध में एक सूची जारी करके घोषणा की जाएगी और सभी अभ्यर्थियों का नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी महत्वपूर्ण जानकारी upanm।